Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक प्रोडक्ट रिव्यू और उम्मीद करती हूँ ये आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
आज जिस प्रोडक्ट के बारे में मैं आपसे बात करने वाली हूँ वो है एक कॉफ़ी मेकर। ये है अगारो ब्रांड का रॉयल कॉफ़ी मेकर, जो कि काफ़ी स्लीक सा और सिंपल सा डिज़ाइन वाला कॉफ़ी मेकर है। यहाँ पर हमें मिल जाता है क्राफ्ट, जिसमें हम कलेक्ट कर सकते हैं जो कंकक्शन बन के आता है coffee का। और ये बोरोसिलिकेट ग्लास का है, साथ ही प्लास्टिक हैंडल है इसके ऊपर और ऊपर से इसमें लिड है जहाँ पे पॉइंट है, coffee ड्रिप होती है इसके ऊपर। और ये जो नीचे प्लेट है ये हॉट प्लेट है, जैसे आप ऑन करेंगे तो ये प्लेट हॉट रहती है और जो कंकॉक्शन बन के आता है वो काफ़ी देर तक फ्लास्क में गर्म रहता है। ऊपर की तरफ हमें ये टॉप कवर मिल जाता है, जिसको ओपन करने के बाद आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं वाटर। और यहाँ पे साइड में आप देखेंगे ये मार्किंग है, ये आपको यहाँ पे इंडिकेट करता है कि ये टैंक में आपने कितना पानी फिल किया है। तो जितने कप coffee बनाना है उतना पानी आप इस टैंक में यहाँ से फिल कर सकते हैं। तो ये टॉप कवर ऊपर से हटा के आप इसमें पानी फिल कर सकते हैं। फ्रंट में यहाँ पर ये लॉक है, इसको जब ओपन करते हैं तो इस तरह से ये ओपन हो जाता है। इसके अंदर आपको मिलेगा एक फ़िल्टर, इस तरह का जो coffee फ़िल्टर है। और ये coffee फ़िल्टर अटैच रहता है इस तरह की एक फ़नल के साथ में, जिसके नीचे ये ड्रिपिंग पॉइंट है जिससे coffee ड्रिप होती है। और इसको आप इसके अंदर रख के इस तरह से अटैच कर सकते हैं। और ये जो स्लॉट बना हुआ है इसमें ये फिक्स हो जाता है, ये देखिए इस तरह से। और इसको आप इस तरह से लॉक कर दें। तो ये ऊपर से इतना सिंपल सा मैकेनिज्म है इसका। और नीचे आपका ये फ्लास्क लग जाता है जिसमें coffee कलेक्ट होती है। इसके साथ एक मेजरिंग स्पून मिलता है जिससे आप coffee को मेज़र करके फ़िल्टर में डाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको बताया कि ये टॉप को ऊपर खोलने के बाद आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं। और यहाँ पर ये जो पाइप लगी है इसके थ्रू पानी आ जाएगा फ़िल्टर में, जहाँ पे आपने coffee डाली हुई है। और ये पानी गर्म पानी होता है। और यहाँ पर ये जो नीचे पॉइंट आप देख रहे हैं छोटा सा, यहाँ से ड्रिप होती है आपकी coffee. तो ये सिंपल सा इसमें मैकेनिज्म काम करता है। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से काम करता है ये coffee maker. Coffee maker को फर्स्ट टाइम यूज़ करने से पहले इसको इंटरनली क्लीन करना भी ज़रूरी है। ये जो फ्लास्क यहाँ पर मिलता है इसको तो आप ऐसे क्लीन कर सकते हैं निकाल कर, बट इंटरनल क्लीन करने के लिए यहाँ पर हम इस फ्लास्क में डालेंगे एक कप पानी और इसी की हेल्प से टैंक में हम पानी पोर करेंगे। तो लगभग एक बड़ा कप पानी ये हमने इसमें पोर कर दिया है। टॉप लिड को हम क्लोज़ कर देंगे। यहाँ पर हम coffee फिल नहीं करेंगे, जैसे हमने वाटर को इसमें सर्कुलेट करना है। तो फ्लास्क को हमने हॉट प्लेट के ऊपर रख दिया और अब इसे मैंने ऑन कर दिया है। तो यहाँ पर इस टाइम पे क्या होगा कि जो पानी है वो बिना coffee के इससे पूरा सर्कुलेट होते हुए फ्लास्क में आ जाएगा, तो अंदर से ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो इस तरह से मैंने इसे कर दिया है। विद इन मिनट इसमें से गर्म पानी आना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं फ्लास्क में कितनी स्टीम आ गई है, तो काफ़ी गर्म पानी ये होता है। इस तरह से ये इंटरनली क्लीन हो जाएगा। इसे आप थ्रो कर दें और फिर फ्लास्क को अच्छे से क्लीन करके अब उसमें हम प्रिपेयर कर सकते हैं coffee. Coffee प्रिपेयर करने के लिए यहाँ पर मैंने दो कप तो टैंक में पानी फिल कर दिया है और उसके बाद यहाँ पर फ़िल्टर के ऊपर हम ऐड करेंगे coffee पाउडर। तो जितने कप coffee आपको बनानी है उस हिसाब से आप इस स्पून की हेल्प से इसमें coffee ऐड कर सकते हैं। इसमें इंस्टेंट coffee या ग्राउंडेड पाउडर दोनों ही ऐड की जा सकते हैं। और इसको अब हम कर देंगे लॉक। स्विच को हमने ऑन कर दिया है और विद इन मिनट आप देखेंगे कि हमारा coffee का जो कंकॉक्शन है वो बनकर रेडी हो जाएगा। अगर आप ब्लैक coffee लवर हैं तो आपके लिए तो ये coffee maker काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है, क्योंकि इसमें विद इन मिनट आपकी coffee बनकर रेडी हो जाती है, अच्छे से ब्रू हो जाती है और टेस्ट भी काफ़ी अमेजिंग आता है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि coffee धीरे धीरे इस फ्लास्क में इकट्ठी हो रही है और एक बार पूरा coffee कंकॉक्शन इसमें इकट्ठा हो जाए फिर बस आपकी coffee सर्व करने के लिए रेडी है। इस coffee को आप इंस्टेंटली ही यूज़ करें, ज़्यादा देर रखेंगे तो coffee का टेस्ट बिगड़ जाता है। तो बस यहाँ पर हॉट प्लेट पे वैसे coffee गर्म रहती है काफ़ी देर तक। इसके बाद मैंने ये ब्लैक coffee सर्व कर ली है। अगर आप शुगर पसंद करते हैं तो आप इसमें शुगर ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप ब्लैक coffee को ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं। ये जो कंकॉक्शन बनता है इससे आप अपनी कोल्ड coffee, filter coffee या मिल्क वाली coffee रेडी कर सकते हैं। तो ये coffee हमारी ब्लैक coffee रेडी है। अगर शुगर ऐड करना चाहते हैं तो शुगर ऐड करें या फिर आप इसको मिल्क के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसके ऊपर पोर किया है गरम दूध, जिससे हमारी यमी सी ये Filter coffee बनकर रेडी है। इसको जस्ट एक मिक्स दे देंगे। अगर आप फ्रेशली ग्राउंडेड coffee बीन का यूज़ करते हैं तो Filtercoffee काफ़ी ज़्यादा फ्लेवरफुल लगती है। यहाँ पर ये हमारी Filtercoffee रेडी हो गई, जिसमें हमने कंकॉक्शन में मिल्क मिलाया था। आप चाहे तो मिल्क में भी ये कंकॉक्शन ऐड कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है कि आप मिल्क की और coffee का रेशियो क्या रखना चाहते हैं, उस तरह से अपनी coffee को एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए दूसरी coffee भी रेडी हो गई। कुछ लोगों को अपनी coffee के ऊपर काफ़ी सारा फ्रॉथ क्रिएट करना पसंद है, तो उसके लिए आप अलग से coffee को फ्रॉथ करके या फिर मिल्क को फ्रॉथ करके इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। इस तरह से आपकी ये coffee बनकर रेडी हो जाएगी। ऊपर से चाहे तो आप चॉकलेट पाउडर या सिरप भी ऐड कर सकते हैं अपने coffee को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए। इस कॉफ़ी मेकर में फ्रॉदर नहीं है तो वो आपको अलग से क्रिएट करना पड़ेगा। तो ये देखिए ऊपर से मैंने चॉकलेट पाउडर ऐड कर दिया है और ये हमारी coffee बनकर रेडी है। काफ़ी जल्दी बन जाती है और जो coffee लवर हैं उनके लिए एकदम बेस्ट ऑप्शन है ये। तो यहाँ पर मैंने आपको दिखाई तीन तरह की coffee इस कॉफ़ी मेकर के साथ में आप और भी क्रिएट कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये रिव्यू आपके लिए ज़रूर यूज़फुल रहा होगा और आपको पसंद आया होगा।
तो अगर आप भी coffee लवर हैं और एक अफोर्डेबल coffee maker सर्च कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। इस प्रोडक्ट रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.